नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Samsung Galaxy Z Flip 3 vs. OnePlus 10 Pro 5G का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो Z Flip 3 में 6.54 इंच जबकी 10 Pro 5G में 6.42 इंच की लेंथ मिलती है जोकी Z Flip 3 से कम है विद्थ की बात करें तो Z Flip 3 में 2.84 इंच जबकी 10 Pro 5G में 2.91 इंच की विद्थ मिलती है 27 इंच जबकि 10 Pro 5G में 0.33 इंच की थिकनेस मिलती है जो कि Z Flip 3 से ज्यादा है अब बात करते हैं वेट की तो Z Flip 3 में 183 ग्राम्स जबकि 10 Pro 5G में 200.5 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जो कि Z Flip 3 से ज्यादा है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Z Flip 3 में Dynamic AMOLED जबकि 10 Pro 5G में Fluid AMOLED की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियो Z Flip 3 में 22 रेशियो 9 जबकि 10 Pro 5G में 20 रेशियो 9 मिलता है बात करें डिस्प्ले साइज की तो दोनों फोन में सेम ही 6.7 इंच इंचर्स मिलती है डिस्प्ले रेशियों Z Flip 3 में 1080 x 2640 और 10 Pro 5G में 1440 x 3216 मिलता है स्क्रीन तु बोडी रेशियो Z Flip 3 में 84.82 प्रतिशत जबकि 10 Pro 5G में 89.97 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो Z Flip 3 में 426 प्रतिश प्रतिश जबकि 10 Pro 5G में 526 प्रतिश प्रतिश मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशताएं की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो Z Flip 3 में 2 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera और आखिर में Ultra Wide Angle Camera देखने को मिलता है और 10 Pro 5G की बात करें तो इसमें 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की primary camera, ultra wide angle camera और आखिर में telephoto camera देखने को मिलता है बात करें video camera की तो दोनों phone में 9 different type के features मिल जाते है अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो Z Flip 3 में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 3 different features मिलते है और 10 Pro 5G में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 5 different features मिलते है अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते है hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते है GPU की बात करें तो Z Flip 3 में Adreno 660 जबकी 10 Pro 5G में Adreno 730 मिलता है चिप सेट की बात करें तो Z Flip 3 में Qualcomm Snapdragon 888 और 10 Pro 5G में Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 मिलता है बात करें RAM की तो Z Flip 3 में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 8 GB 8 GB की RAM मिलती है जबकी 10 Pro 5G में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 8 GB 12 GB RAM मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो दोनों phone में same ही 2 variant देखने को मिलता है और दोनों phone में same ही 128 GB 256 GB की storage मिलती है expandable memory दोनों phone में नहीं है operating system की बात करें तो Z Flip 3 में Android V11 जबकी 10 Pro 5G में Android V12 देखने को मिलती है बाटरी Z Flip 3 में 3300 mAh जबकी 10 Pro 5G में 5000 mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते हैं colors की बात करें तो Z Flip 3 में 7 colors जबकी 10 Pro 5G में 2 colors option मिलती है सब information देखने के बाद बात करें price की तो Z Flip 3 में 2 variant देखने को मिलते हैं जो की 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 84,999 रूपीज 8 GB RAM 256 GB storage के साथ 88,999 रूपीज में मिल जाता है वही अगर बात करें 10 Pro 5G की तो उसमें 2 variant देखने को मिलते हैं जो की 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 66,999 रूपीज 12 GB RAM 256 GB storage के साथ 71,999 रूपीज में मिलते हैं दोस्तों अब बात करते हैं Prans and Cons यानि की फायदे और नुकसान की दो Samsung Galaxy Z Flip 3 में 4 फायदे और 4 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें OnePlus 10 Pro 5G की तो उसमें 7 फायदे और 3 नुकसान देखने को मिलता है Finally बात करें है result की तो डिस्प्ले में 10 Pro 5G आगे है Main Camera में 10 Pro 5G आगे है Front Selfie Camera में दोनों फोन सेम ही है Performance में Z Flip 3 आगे है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले Competitor Phone की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy S21 FE 5G है दूसरा Google Pixel 6 5G है तीसरा Google Pixel 6 Pro 5G है और Last Competitor Phone की बात करें तो उसमें OnePlus 980 है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना